Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि जब आप किसी कंपनी में जॉब को अप्लाई करने के लिए मेल लिखते हो तो आपको मेल बॉडी में प्रोफेशनल और फॉर्मल वे में किन किन बातों को लिखना चाहिए। फ्रेंड्स, इनफैक्ट आज की इस वीडियो में आपको मेल पे चल के खुद लिख के बताऊंगा कि आपको क्या-क्या बातों को अपने मेल पे लिखना चाहिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक जरूर देखें। आप फ्रेंड्स, होता क्या है कि जब बहुत सारी कंपनीज वैकेंसीज को निकालती है तो आपसे कहती है कि आप अपने रिज्यूमे को उनके ईमेल आईडी पे मेल करो। अब लोग गलती करते हैं, सिर्फ अपने रिज्यूमे को अटैच करते हैं और मेल कर देते हैं और वेट करते रहते हैं कि कंपनी का रिस्पांस आए कि नहीं आया। अब फ्रेंड्स, होता क्या है कि इस तरह से हज़ारों मेल कंपनी के पास पहुंच जाती है। अब कंपनी क्या करती है कि मेल को शॉर्टलिस्ट करती है। जी हाँ, रिज्यूमे को शॉर्टलिस्ट बाद में करती है, उससे पहले आपके मेल को शॉर्टलिस्ट करती है। और आपको मेल को जो शॉर्टलिस्ट करती है कंपनी, वो करती है कि आपने मेल बॉडी में क्या लिख के उन्हें मेल किया है। तो आज की इस वीडियो में आपको मेल लिखना सिखाऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी आपको अपने स्क्रीन पे एक ड्राफ्ट मेल दिखाई दे रहा होगा। आइए हम लोग इस मेल को डिकोड करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले ऑप्शन देता है टू का, यानी कि जहां पे हम लोग को मेल डालना है उसका ईमेल आईडी हम लोग को यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आता है सब्जेक्ट, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब सब्जेक्ट में हम लोग को तीन चीज़ों को लिखना जरूरी है। सबसे पहले तो नाम, जो अप्लाई कर रहा है उसको नाम लिखना है। उसके बाद अगला ऑप्शन है किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया जा रहा है। जैसे कि हम लोग एग्जांपल मान लेते हैं कि कोई एक डीलरशिप है जहां पे Workshop Manager के पोस्ट की vacancy आई हुई है, तो हम लोग क्या करेंगे, Workshop Manager वहां पे पोस्ट लिख देंगे। इसी तरह आप जिस पोस्ट के लिए भी अप्लाई करो आप वो पोस्ट को लिख दो। उसके बाद लिखना है जॉब का रेफरेंस नंबर, क्योंकि फ्रेंड्स जो बड़ी कंपनीज होती है वो एक साथ बहुत सारे अलग-अलग पोस्ट के लिए vacancy निकालती है और हर एक पोस्ट का अलग रेफरेंस नंबर होता है। तो अगर रेफरेंस नंबर अवेलेबल है तो आपको रेफरेंस नंबर भी डाल देना, जैसे कि यहाँ पे डाला हुआ है W M G three six. अब फ्रेंड्स ये क्या हो जाता है, ये एक फिल्टर हो जाता है। जब रिक्रूटर होता है या जो एचआर होता है, जब वो मेल को देखता है तो आपका ये सब्जेक्ट देख के आपका जो रिज्यूमे है और आपका जो मेल है उसे वो फिल्टर आसानी से कर सकता है। इससे जॉब के लिए जो अप्लाई की है उसका चांसेस बढ़ जाता है। उसके बाद हम लोग चलेंगे कंपोज में। अब कंपोज में हम लोग को सिंपल स्टार्ट करना है Dear Sir/Mam के साथ, या फिर डियर करके अगर आपको एचआर का नाम पता है आप वो डाल सकते हो। अब उसके बाद अगला लिखा हुआ यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा, I am writing to apply for Workshop Manager post in your service center. Okay, तो यानी आप यहाँ पे ये ध्यान रखें कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो और कहाँ पे अप्लाई कर रहे हो। पहला लाइन में आपको ये चीज़ को लिख देना है। उसके बाद आगे आपको लिखना है the position and responsibility seems exciting and matching to my interest areas and career goals. यहाँ पे आप सामने वाले को ये बता रहे हो कि जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो आपका उसमें इंटरेस्ट है और आप उसमें करियर बनाना चाहते हो और आपका उसमें एजुकेशन भी उसी फील्ड में है, तो इस लाइन से उसे ये मालूम चल जाएगा। अगला लाइन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है I would like to bring your attention to my key strengths for the job role. अब फ्रेंड्स हर कोई मैं मानता हूँ कि रिज्यूमे अटैच करता है मेल के साथ, लेकिन रिज्यूमे खोलने से पहले ही सिर्फ मेल बॉडी से ही आपके बारे में पता चल जाना चाहिए, आपका क्वालिफिकेशन, आपका एक्सपीरियंस, आपका स्ट्रेंथ क्या है। तो जैसा कि आप हैशटैग देख के यहाँ पे चार चीज़ों को देख रहे हो। सबसे पहले क्वालिफिकेशन, क्वालिफिकेशन में आपको ये ध्यान रखना है कि आपका जो हायर क्वालिफिकेशन है, जो सबसे ज़्यादा आपने पढ़ाई किया उसे लिखना है। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है B.Tech in Automobile Engineering. उसके बाद ऑप्शन दिया हुआ interest and knowledge in automobile, जिस फील्ड में आप अप्लाई कर रहे हो उसमें आपका इंटरेस्ट भी है और नॉलेज भी है। इसके साथ ही आप एक्सपीरियंस को भी दर्शा दो यहाँ पे, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ Four years of experience, अगर एक्सपीरियंस है जितना भी आप उसे मेंशन कर दो, नहीं है कोई बात नहीं। उसके बाद आपको जो एक्स्ट्रा स्किल है जो भी आपने अलग, अलग से किया है अपने एजुकेशन के अलावा वो आप डाल सकते हो। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है Auto CAD, Solid work. इसी तरह आपका जो भी पढ़ाई किया आपने, चाहे नॉन टेक्निकल हो टेक्निकल हो, आप वो उसे यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। अब इन तीन चार चीज़ों को जो रिक्रूटर है उसे देख के ये मालूम चल जाता है कि आपके रिज्यूमे को शॉर्टलिस्ट करना है कि नहीं करना है, वो यहीं पर जाँच कर सकता है। इससे चांसेस बढ़ जाते हैं। इसके बाद आपको आगे लिखना for more information I have attached my resume on for your consideration, यानी आप बता रहे हो कि आपने रिज्यूमे भी अटैच किया हुआ जो कि देखा जा सकता है। इसके बाद आप इसे एंड कर सकते हो इस तरह से, thank you for your valuable time, I am always reachable on my email and phone number, जहां पर आप बता रहे हो कि आप हमेशा अपने ईमेल आईडी पर और फ़ोन नंबर पर अवेलेबल हो ताकि वो आपको कॉन्टैक्ट कर सके। इसके बाद आप योर सिंसियरली या फिर सिंसियरली लिख सके, जो आपका नाम है और जो आपका मोबाइल नंबर है वो डाल के एक प्रोफेशनल मेल को इस तरह से लिख सकते हो। इसके बाद आप अपने रिज्यूमे को अटैच करके मेल को सेंड कर दे। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप जॉब एप्लीकेशन मेल को एक फॉर्मल वे में लिख सकते हो। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दे। इसके अलावा फ्रेंड्स इस वीडियो से रिलेटेड या फिर जॉब के लिए जब आप मेल लिख रहे हो उससे कोई रिलेटेड आपका कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट जरूर करें, मैं हर एक कमेंट का जवाब भी देता हूँ। इसके अलावा फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करने के अलावा आप चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आने वाले वीडियो का अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.